हमारे वीडियो में दिखाए गई सभी जानकारियां विभिन्न सूत्रों द्वारा एकत्रित की गई हैं इन जानकारियों का अपने नीजी जीवन में इस्तमाल करने से पहले किसी विशिशग्य की सला लेना अनिवारे है हमारे द्वारा दिखाए गई वीडियो में किसी भी प्रकार की जाती, धर्म या व्यक्ति से कोई लेना देना नहीं है यदि इसके इन में से किसी के साथ कोई भी समानता होती है तो इसे मातर एक संयोग कहा जाएगा स्वस्त भारत, सम्रिद्ध भारत आज का विशे, महिलाओं के लिए तुलसी का उप्योग नीम के पेड का गम, आजवाइन के बीज, तमल पत्रा और तुलसी के पत्ते को सामान मातरा में पीस के पाउडर बनाके 100 ग्राम पानी में डाल कर तब तक खोलाया जाए जब तक कि एक चौथाई पानी न रह जाए ये रस पीने से पीरेट्स के दौरान हैवी ब्लीडिंग से बचाता है गर्भवती महलाएं तुलसी के पेश्ट को पेट पे और उभार पे लगाएं जब खुजली से सुरक्षित रखता है 125 ग्राम तुलसी 500 ग्राम सीशं का तेर साथ मिलेने से प्रसर्व की पीरा को कम करता है और मुर्चित होने से बचाता है तुलसी के बीच को 12 ग्हंटे तक भिगों के पीस कर चीनी के साथ देने से प्रसर्व के बाद की पीरा में राहत करता है 20 ग्राम तुलसी का जूस, 20 ग्राम मक्की का जूस, 10 ग्राम अश्वगंधा का जूस और 10 ग्राम शहद का मिश्रण 7 दिन तक लेने से शिशु के लिए दुख्ष का संचार बढ़ता है 20 ग्राम तुलसी का जूस, चावल के पानी के साथ लेने से प्रदर से राहत दिलाता है किन्तु ध्यान रहे, इसके इलाज के दौरान दूज चावल या घी चावल का सेवन ना करें तुलसी के जड़ का पाउडर, पान के पत्ते में लपेट के खाने से पेट का आंत्रिक स्तर ठीक रहता है रोजाना स्तमाल के लिए 125 ग्राम तुलसी के बीज, काले सीसम के बीज, नवीन पौधा, कॉटन का, नवीन पौधा, बास का, गुड़ के साथ पाउडर बना कर ले तुलसी यूटरस को मजबूत और तंद्रुस्त बनाता है तुलसी जूस रोजाना पीना प्रसर्व पीड़े के लिए काफी उप्योगत होता है पुरुशों के लिए तुलसी का क्या उप्योग है यह जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और इस कारेक्रम का अगला भाग देखे धन्यवाद पौधे बढ़ाओ, जीवन बढ़ाओ